नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो में क्लास टेंथ का मैथ का exercise 14.1 के क्वेश्चन नंबर छः का हल करके बताऊंगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। क्वेश्चन है, निम्नलिखित सारणी किसी मोहल्ले के 25 परिवारों में भोजन पर हुए दैनिक व्यय को दर्शाती है। जैसे दैनिक व्यय 100 से 150, 150 से 200, 200 से 250, 250 से 300, 300 से 350 और परिवारिकों संख्या, परिवारों की संख्या 4 5 12 2 2 है। तो आपको क्या करना है, इस सवाल को माध्य ज्ञात करना है। देखिए आपको एग्जाम में ना सिंपल क्वेश्चन रहेगा, दे देगा वर्ग अंतराल, बारंबारता और माध्य ज्ञात करें। आप किसी विधि से माध्य ज्ञात कर सकते हैं। तो आप अंत तक देखिए, काफी आसान है। आप उम्मीद कीजिए कि आपको एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है ना। और कोई भी क्वेश्चन इस चैप्टर को देखना है तो अंत को, अंत में आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगी, जाकर देख सकते हैं, जो बिल्कुल आसान तरीके से समझाने की कोशिश किया गया है। जो ऐसे तीन विधि है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि किस क्वेश्चन को आप कैसे बनाएं ताकि आप आसानी से समझ जाए। तो उसका मैं बिल्कुल पूरे के पूरे यूज करके उस तरीके के आपको मैं समझाया हूँ। तो प्लीज़ आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा। तो एक बार लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सब, सबसे पहले आपको क्वेश्चन को इस तरीके से लिख लेना है, जो वर्ग अंतराल है यहाँ और यहाँ बारंबारता है। जो आपको दैनिक व्यय था उसको हम वर्ग अंतराल लिख लिया, आप चाहे तो दैनिक व्यय भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और जो परिवारों की संख्या था उसको हम बारंबारता लिख लिए है। और ये आपको वर्ग अंतराल है 100 से 150, 150 से 200, 200 से 250, 250 से 300, 300 से 350, ये बारंबारता है। तो अगला आप एक चीज निकालिए, इधर दो चीज निकालना है। इस सवाल को मैं प्रत्यक्ष विधि से हल करूंगा तो दो चीज और चाहिए इसमें, इसको x मान लेंगे। अब देखिए वर्ग चिन्ह क्या होता है, इस दोनों को जोड़कर आधा कर दीजिए, वह क्या हो जाता है, वर्ग चिन्ह हो जाता है, समझ गए ना। इस दोनों को जोड़कर क्या कर दीजिए, आधा, वो क्या हो जाएगा, वर्ग चिन्ह। जैसे एक सौ, एक सौ पचास, अढ़ाई सौ, अढ़ाई सौ के आधा कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस। अब देखिए ये बिल्कुल सेम है, एक सौ पचास, एक सौ पचास से डेढ़, दो सौ, दो सौ से अढ़ाई सौ, यानी सेम है। और इसका अंतर भी सेम है, जैसे पचास का अंतर है तो सब में पचास बढ़ा दीजिए, इसका आंसर हो जाएगा, समझ गए ना। पचास, एक सौ पच्चीस में पचास बढ़ाएंगे तो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर में एक सौ यानी पचास बढ़ाएंगे दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस में पचास बढ़ाएंगे दो सौ पचहत्तर, और दो सौ पचहत्तर में पचास बढ़ाएंगे तीन सौ पच्चीस, क्योंकि यह सेम था, क्या था यहाँ, सेम था, तो सेम था तो इसको हम इस तरह से एक ही निकालेंगे। अगर एक निकाल लिए, नहीं बताया कि एक है जैसे सौ और डेढ़ सौ, तो इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, इसको जोड़ेंगे तो आपको पता है कि अढ़ाई सौ आएगा।
अढ़ाई सौ का आधा कितना होगा, एक सौ पच्चीस होगा। तो इसी तरह से हम बना सकते हैं, समझ गए ना। क्योंकि ये जो इसको हम कहते हैं अपवर्जी विधि। जब यहाँ डेढ़ सौ तो यहाँ भी डेढ़ सौ से शुरू, जितना में खत्म होगा उतना से शुरू होता है, उसे हम अपवर्जी विधि कहते हैं। तो अपवर्जी विधि में आप इसी तरह से कर सकते हैं, एक निकाल लीजिएगा और जितना होगा सबको जोड़ दीजिएगा। अपवर्जी विधि समझ गए, यहाँ डेढ़ सौ है तो यहाँ भी डेढ़ सौ, यानी जितना से खत्म होता है उतना से फिर शुरू होता है। जैसे एक सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से दो सौ, इसे अपवर्जी विधि कहते हैं। एक होता है समावेशिक विधि, जैसे मान लीजिए यहाँ रहेगा, जैसे चौथा पांचवा क्वेश्चन है, पचास से बावन मान लीजिए, फिर तिरपन से पचपन, फिर छप्पन से अंठावन, इस तरह से सवाल है। पचमा शायद देख लीजिएगा, समझ गए ना। पचास से बावन, तिरपन से पचपन, छप्पन से अंठावन, इसको बोलते हैं समावेशी ये वर्ग है, समझे, ये समावेशी सारणी है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर इस तरह से रहे सवाल, और ज़्यादातर क्वेश्चन आपको एग्जाम में इसी तरह से रहेगा, तो आप क्या कीजिएगा, एक का जोड़ कर लिख लीजिएगा। जैसे तीन, साढ़े तीन सौ, तीन सौ, साढ़े सात सौ, यानी साढ़े सात सौ क्या था, तीन सौ पच्चीस आएगा। तो आपको यही समझ लेना है कि एक के जोड़कर दोनों का उसके बाद आधा कर देना है, उसका जितना का अंतर है, जैसे पचास का अंतर था सब में तो पचास बढ़ा दिए हैं। अब क्या करना है, यहाँ एफ इंटू एक्स करना है, यानी बारंबारता गुने वर्ग चिन्ह करना है। अब देखिए इसमें इससे गुना कर लीजिए, इसका मतलब हुआ इसमें इससे गुना करके इसमें रख दीजिए, तो चार में एक सौ पच्चीस से गुना करेंगे तो आपको पता है पाँच सौ, और पाँच में एक सौ पचहत्तर से गुना करेंगे तो यह आठ सौ पचहत्तर आएगा। बारह में दो सौ पच्चीस से गुना करेंगे तो सत्ताईस सौ आएगा, और दो में दो सौ पचहत्तर से गुना करेंगे तो आपको पता है कि पाँच सौ पचास आएगा। गुना सही से कीजिएगा, नहीं तो पूरे सवाल आपका खिचड़ी हो जाएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। दो में तीन सौ पच्चीस से करेंगे तो आपको पता है ये कितना हो जाएगा, तीन सौ पच्चीस से करेंगे तो साढ़े छः सौ हो जाएगा। समझ गए ना, गुणना सही से कीजिएगा प्लीज, ध्यान से कीजिएगा, समझ गए ना। माध्य अगर माध्यिका ये सब बना रहे हैं तो आपको जोड़ घटाव ही सबसे महत्वपूर्ण इसमें है। तो नीचे भी इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है और ये सबको जोड़ के लिख देना है सिग्मा एफ। तो ये सब है ना, और बारह चार सोलह, सोलह दो अठारह, दो बीस, पाँच पच्चीस, सब जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस आएगा। और ये सबको आपको जोड़ देना है, तो और जोड़ के जो आएगा उसके लिखेंगे सिग्मा एफ एक्स। और इस सबको जोड़िएगा ना तो याद रखिए आपको आएगा बावन सौ पचहत्तर। कितना आएगा, बावन सौ पचहत्तर।
तो माध्य ज्ञात करना है तो लिखेंगे माध्य बराबर सिग्मा एफ एक्स बटे sigma F. Sigma F X कितना है, वही बावन पचहत्तर है, सवाल में है आपको। जब ये सही बन गया तो ये आसानी से बना लीजिएगा। और ये क्या है, पच्चीस है, कितना है, पच्चीस है। अब पच्चीस से बावन पचहत्तर में भाग दीजिए, भाग देने आपको आता होगा, भाग देने आता होगा दशमलव पर का भाग। तो आपको क्या करना है, बावन बावन पचहत्तर में आपको कितना से भाग दे देना है, पच्चीस से, ठीक है। और पच्चीस से भाग दीजिएगा तो इसको आंसर आएगा दो सौ ग्यारह। कितना आएगा, दो सौ ग्यारह आएगा, याद रखिएगा। ऐसे चलिए एक बार मैं आपको दे कर बताता हूँ इसको भाग कैसे देना है, ठीक है। जैसे रफ में कीजिएगा बावन पचहत्तर है तो पच्चीस से भाग दीजिएगा तो पच्चीस दूना कितना होगा, पचास। इतना भी आप कमजोर तो नहीं है ना, नहीं ना है कि आपको भाग नहीं आएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता है। दो में से जीरो गया दो, फिर पच्चीस दूना पच्चीस से कम पच्चीस, कितना सत्ताईस में से पच्चीस गया तो एक, फिर सत्ताईस में से पाँच गया दो, और फिर ये क्या है पच्चीस, यानी पच्चीस से कम पच्चीस कट जाएगा, तो कितना बचा, यानी जीरो बचा, यानी दो सौ ग्यारह इसका आंसर आ गया माध्य। तो इसी तरह से बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।